राथी राथी दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों होली का पर्व दो दिन होता है पहले दिन होली का दहन कर अगले दिन रंग वाली होली खेली जाती है इस पार होली का दहन को लेकर कन्फ्यूजन है फालगुन पूर्मा पर खोलिका देहन किया जाता है इस पार पूर्मा तिथी 6 मार्च को शाम 4 बच कर 70 मिनट पर शुरू होगी और 7 मार्च की शाम 6 बच कर 9 मिनट पर समाप्त होगी खोलिका देहन भद्रा रहित प्रदोशकाल में किया जाता है और 6 मार्च को शाम 4 बच कर 48 मर्च से 7 मार्च की सुपह 5 बच कर 14 मिनट पर क्योंकि प्रदोश काल रहेगा इसलिए इस बार होलिका देहन का पर 7 मार्च को मनाया जाएगा इस पार होलिका देहन करशुब महुरत साथ माच की शाम 6 बच कर 24 नट से रात 8 बच कर 51 नट तक रहेगा रंगवारी होली 8 माच को खेली जाएगी शास्तों में बताया गया है कि फालगुन पूर्मा के दिन ही हिल्य करशुब के कहने पर उनकी बहन होलिका उनके पुत्र प्रहलात को लेका चिता पर बैठ गई थी और भगवान विश्णू ची की किरपा से भक्त प्रहलात तो बच गई लेकिन होलिका अगनी में चलकर भस्म हो गई तभी से इस दिन हर साल अन्याय और पाप पर न्याय और सत्य की बिजे की रूप में होलिका देहन किया जाता है माना जाता है होलिका की अगनी बहुत ही पावन होते है होलिका देहन के समय सभी नकारात्मक उर्जा और बुराईयों का अंध हो जाता है गह दिन भक्ति की शक्ति के रूप में भी मनाया जाता है होली का दहन पर होली की पूजा का विशिश महत्व होता है शांस्तों के अनुसार होली की पूजा करने से घर में सुक सम्रधी आती है घर में शांती का बास होता है और भगवान विश्णुजी के कृपा प्राप्त होती है लिसंतान दमपत्यों को भी संतान सुख की प्राप्ती होती है दोस्तों होली की पूजन का शास्तों में विशिश महतो बताया गया है होली का पूजन करने के लिए होली में टोली, अक्छत, फूल, कच्चा, सूत, हल्दी, मौंग, सत, नाज, गुलाल, नारियल, इत्यादी वस्तों चढ़ा कर होली की परिक्रमा कर पूजन किया जाता है शास्तों में कुछ बस्तों ऐसी बताई गई हैं जिन्हें होली में चढ़ाने से शुफलों की प्राप्ती होती है वहीं कुछ ऐसी बस्तों भी होती हैं जिन्हें अगर होली में चढ़ा दिया जाए तो इससे अशुफल की प्राप्ती होती है क्योंकि होली की रात को सिथी की रात कहा जाता है होली की रात सकारात्मक और नकारात्मक तौनों तरहें की उजाएं बहुत ही जादा हावी रहती है शुप कारे करने वाले लोगों को शुफलों की प्राप्ति होती है और जाने अंजाने गलत कारे करने वाले लोगों पर नकारात्मक उजा हावी हो जाती है होली में सही बस्तुएं चढ़ाने से नकारात्मक उजा नश्ट होती है और घर में सुक्सम्रधी आती है वहीं कुछ ऐसी बस्तूएं हैं जिनने अगर होली में चढ़ा दिया जाए तो उससे सकारात्मक ऊजा नष्ठ हो जाती है और गरीबी और दरित्ता गले पर जाती है घर में गरीबी और दरित्ता का बास हो जाता है इसलिए होली में कुछ भी चढ़ाने से पहले आप इस वीडियो को एंट तक अवश्य ही देखें जिससे अंजाने में भी आपसे कोई गलती ना हो दोस्तों बस्तुएं जानने से पहले आपको यह जानना आवश्यक है कि होली में आप किस समय बस्तुएं चढ़ाएं और होली का पूचन किस समय करें होली का पूचन हमेशा होली का दहन के दिन सूर्य उद्य के बाद ही करना चाहिए और भद्राकाल के दोरान होली का पूचन भूल कर भी नहीं करना चाहिए भद्राकाल के दौरान कोई भी बस्तू होली में नहीं चढ़ानी चाहिए इस पार भद्राकाल दुपहर एक बचकर बीस मर्ट पर शुड़ू हो जाएगा इसलिए आपको होली का पूचन दुपहर एक बचकर बीस मर्ट से पहले अवश्य ही का लेना है क्योंकि भद्राकाल ऐसा काल होता है जिसमें कोई भी शुक कार भी किया जाए तो भी उसके अशुक परणाम ही प्राप्त होते हैं इसलिए भद्राकाल की दौरान होली में कोई भी बस्तू ना चढ़ाए दोस्तों सबसे पहली बस्तू है नारियल अधिकतर सभी लोग होली में नारियल चढ़ाते हैं नारियल को शास्तों में शिरी फल कहा जाता है यानि कि मा लक्ष्मी जी का फल लेकिन अगर आपने गलत तरहें से गलत नारियल होली में चढ़ा दिया तो आपको धन की हानी का सामना करना पड़ेगा दंसम्मंदी समस्यां लगातार बनी रहेंगी दोस्तों तीन तरहें के नारियल आते हैं एक पानी वाला नारियल एक बिना छिलके वाला नारियल सूखा नारियल जिसे गोला भी कहा जाता है और एक होता है जटा वाला नारियल तो होली में हमेशा चटा वाला सूखा नारियल चढ़ाएं और नारियल खरीदते समय आपको इस बात का भी विश्य ठ्यान रख रहा हैं कि नारियल को लेकर आपको हिलाना है हिलाने पर अगर नारियल में आवास आती है यानि कि उसके अंदर गिरी है तो आपको वही नारियल होली में चढ़ाना है क्योंकि यही नारियल पूर्ण माना जाता है जिस नारियल को हिलाने पर अवास नहीं आती या फिर जो नारियल चटका हुआ होता है वहे नारियल अपूर्ण होता है उस नारियल को होली में चढ़ाने से शुफलों की बजाए अशुफल की प्राप्ति होती है क्योंकि नारियल को पूर्ता का प्रतिक माना जाता है इसलिए सदैब हूली में साबुत जटा वाला गिरी वाला नारियल ही चढ़ाए नारियल चढ़ाते समय आपको इस बात का ध्यान रखना है कि अगर आपको कोई नौकरी संबंधी परिशानी है तो आपको जलती होई होली में नारियल चढ़ाना चाहिए अगर आपको कार्यों में सफलता नहीं मिल रही है तो होली चलने से पहले आपको नारियल पान और सुपारी के साथ होली में डालना चाहिए अगर आपको धन संबंधी समस्या है तो होली की साथ परिक्रमा करने के पश्चाथ आपको नारियल होली में डालना चाहें है अगर आपके उपर किसी की बुरी नजर लगी होई हो कोई उपरी बाधा है कोई परिशानी है तो आपको नारियल को अपने सिर पर से साथ बार बारने के बाद नारियल को तीन बार पेट पर से मौली से लपेट कर मौली की में गाट बांध कर आपको इस बंदे हुए नारियल को होली में चढ़ाना चाहें उतारा किये हुए नारियल को कभी भी आप बिना बांधे हुई होली में ना चढ़ाएं इस बात का विशी स्थ्यान रखें दोस्तों नारियल के इलावा एक अन्य बस्तू है जिनें बढ़कुले कहा जाता है ये हम सभी होली में अवर्शे ही चढ़ाते हैं गोवर के राउं सरकल बनाये जाते हैं जिन में छेद होता है ऐसे ही खिलोने चांद तारे भी बनाये जाते हैं इन सभी को सूखने के बाद मौली में डाल कर एक माला बनाई जाती है और इस माला को होली पर चढ़ाया जाता है बढ़कुले चढ़ाए बिना होली की पूजा पूर नहीं होती लेकिन हमेशा बढ़कुले चढ़ाते समय हम लोग बहुत बड़ी गलती करते हैं अथिकता सफी लोग सिर्फ एक माला बढ़कुले की होली पर चढ़ाते हैं अगर आप भी ऐसा करते हैं तो आगे से फूल कर भी ऐसी गलती ना करें क्योंकि हमेशा बढ़ कुले की चार मालाएं चढ़ानी चाहिए और यह मालाएं परिवार के मुख्या को चढ़ानी चाहिए सबसे पहली माला पित्रों के नाम की होली पर चढ़ाई जाती है दूसरी माला बजरंग बली के नाम की होली पर चढ़ाई तीसरी माला शीतला माता के नाम की होली पर चढ़ाई इसके बाद लाश्ट में चौत ही माला आपको अपने परिवार के सभी सदस्यों के तरफ से होली पर चढ़ानी चाहिए होले पर एक माला चढ़ाने से जीवन में परिशानियों का सामना करना पड़ता है घर में बीमारी और परिशानी अपना डिरा डाल लेते हैं इसलिए पित्रों की बरजंग बले की शीतला माता की कृपा प्राप्त करने के लिए होली पर आप चार बढ़कुले की मालाई चढ़ाएं। ऐसा कहने से पित्रों और बर्जंग बले की कृपा से कष्टों और दोसोजी छुटकारा प्राप्त होगा। साथ ही सीतला माता की कृपा से घर में किसी प्रकार की कोई बीमारी नहीं आएगी। दोसो तीसी चीज है कच्छा सूथ। होली की परिक्रमा करते समय होली पर सदय पर कच्छा सूथ बավनना चाहें। अथिकतर लोग रील जु सलाई वाली रील होते हैं उसके ठाके को होली पर बानने लग चाते हैं। ऐसा भूल कर भी नहीं करना चाहें। होली पर सदय कच्चा सूथ बादना चाहिए, होली की तीन या साथ परिक्रमा करनी चाहिए, और तीन या साथ परिक्रमा करते समय आपको तीन बार या साथ बार कच्चा सूथ होली पर लपेचना चाहिए, अधिकतर लोग यह गलती करते हैं कि अगर उनके सूथ का एक बंडल एक परिक्रमा में ही खतम हो गया, तो वो बाकी परिक्रमा खाली हाथ करते हैं, ऐसा फूल कर भी नहीं करना चाहें, चाहें कितने भी बंडल लगें, लेकिन आप अगर तीन परिक्रमा कर रहे हैं, तो तीन बार कच्चा सूत होली पर लपेटें, साथ कर रहे हैं, तो साथ बा भी आप इस बात का ध्यान रखें कि कई लोग कुछ टॉने टोटके के लिए होली की उल्टी परिक्रमा करते हैं ऐसा भूल कर भी ना करें होली की सद्य सीधी परिक्रमा करें अगर आप होली की उल्टी परिक्रमा करेंगे तो आप पर नकारात्म कूजाएं हावी हो जाएंग जिससे आपको नुकसान उठाना पड़ेगा होली की पूजा करते समय होली पर जल भी चढ़ाया जाता है यह जल शीतला माता के लिए चढ़ाया जाता है लेकिन ध्यान रखें होली का देहन के समय या होली का देहन के बाद खोली पर जल भूल कर भी ना चढ़ाएं खोली पर उतारा करते समय कई लोग अपने पुराने पहने हुए कपड़े या फिर अपने सिर्के बाल काट कर होली में चढ़ा देते हैं ऐसा भूल कर भी नहीं करना चाहिए ऐसा कहने से आपको नकारात्मक उजा से छुटकारा मिलने की वजाए नकारात्मक उजा का आपके उपर प्रभाव हो जाएगा दोस्तों होली पर इन बस्तूओं को चढ़ाते समय आप इन बातों का विशित ध्यान रखें साथ ही यह भी ध्यान रखें कि पीरिट के दोरान महिलाएं होली पर को भी बस्तू ना चढ़ाएं ना ही होली के पास चाएं ना ही होली की परिक्रमा करें यह भी ध्यान रखें होली का पूजन करते समय होली की परिक्रमा करते समय या कुछ भी बस्तु चढ़ाते समय आप चूते चपल ना पहने होली का पूजन करने से पहले या होली में कुछ भी चढ़ाने से पहले आप इश्चनान अवश्य ही कर ले होली का पूजन करते समय महिलाएं अपने बालों को बांध कर रखें के साथ करें क्योंकि होली के दिन सकारात्मक उजाओं के साथ ही नकारात्मक उजाओं का प्रभा भी बहुत जादा रहता है और नकारात्मक उजाएं खुश्पू पर या फिस सुंदर प्रसाधन पर बहुत जल्दी आकर्शित होती हैं इसलिए इन बातों का विश्य ठ्यान उम्मीद हैं आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी प्लीज लाइक करें हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिस्तिदारों में जदा से जदा शेयर करें जिसे भैबी इसका लाब उठा सकें हमारी और भी वीडियोज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तैंक्स फॉर वॉचिंग राधे राधे आप सभी को केस्थी राधे किष्णा शेंगार परिवार की तरफ से होली की हादिक शुप काम नाएं